हेलो दोस्तों, नमस्कार। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन ऑल कर दीजिए। जो भी वीडियो मैं डालूंगा चैनल पे तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंचेगा। आप हमारा वीडियो देख सकते हैं। हमारा वीडियो में आपको प्लम्बिंग से रिलेटेड वीडियो मिलेगा, ड्रेनेज लाइन का, वाटर सप्लाई का, प्लम्बिंग से जो भी रिलेटेड वीडियो है वो सब मिलेगा। पंप फिटिंग कैसे करना है, हीटर कैसे लगाना है, फिल्टर कैसे लगाना है, जो भी प्लम्बिंग से रिलेटेड है सब वीडियो आपको मिल जाएगा हमारे चैनल पे। तो प्लीज़ हमारा चैनल को एक बार विजिट ज़रूर करिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज हम देखते हैं इसमें पीआरबी स्टेशन। पीआरबी स्टेशन हम उसको बोलते हैं जहाँ पे हम पीआरबी लगाएंगे और वहाँ पे वाल्व भी लगाएंगे। उसका कैसे इसको हम लगाए हैं, क्या सिस्टम है इसका, उसके बारे में बताएंगे आप लोग को। ऑलरेडी मैं पीआरबी के ऊपर वीडियो बनाया हूँ। वो हमारा हॉरिजेंटल लाइन में है। हॉरिजेंटल में हम लोग उसको इसलिए लगाया था कि वहाँ पे दीवार आ रहा था, इसलिए हमको हॉरिजेंटल में लगाना पड़ा, वहाँ पे जगह नहीं था। और इस वीडियो में हम लोग वर्टिकल में लगाए हैं, जो सीधा लाइन में, जैसे हमारा लाइन आ रहा है सेम उसी का हिसाब। और उसमें इसमें डिफरेंट क्या है, वो हमारा 65 का था और ये हमारा 110 का है, 4 इंची का है ये हमारा। तो वो हमारा थ्रेडिंग टाइप था और ये हमारा फ्लांज टाइप है। इसका डिफरेंट वही है, काम दोनों सेम है। तो चलिए इसमें समझ लेते हैं। ये हमारा मेन लाइन में पीआरबी लगा हुआ है। मेन लाइन में पीआरबी, यहाँ पे हमारा प्रेशर गेज लगेगा और ऊपर भी प्रेशर गेज लगेगा दोनों तरफ। मेन लाइन में दो गेट बल्ब है, एक पीआरबी है। मेन लाइन में दो गेट बल्ब इसलिए डाले हैं, एक पीआरबी से कंट्रोल करेंगे। अगर बाई चांस पीआरबी ख़राब हो जाता है, कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, तो आप वहाँ से पीआरबी जब निकालेंगे तो गेट वाल्व वहाँ बंद कर देंगे और बाईपास का गेट वाल्व खोल देंगे तो पानी बाईपास से आना शुरू हो जाएगा। इमरजेंसी के लिए बाईपास से आप पानी ले सकते हैं और फिर रिपेयर करके या दूसरा नया लगा के आप फिर वो मेन लाइन खोल सकते हैं बाईपास को बंद करके। ये हमारा सीधा, ये सीधा हमारा नीचे के ग्राउंड फ्लोर की तरफ जा रहा है। ये हमारा 4 इंची का है, पूरा फिटिंग जो भी है इसमें 4 इंची का लगा हुआ है। और ये हमारा बाईपास, ये भी 4 इंची का है। यहाँ पे जगह था तो हम लोग वर्टिकल में डाल दिए, नहीं तो हॉरिजेंटल में भी लगा सकते हो और वर्टिकल में भी लगा सकते हो। डिपेंड करता है कि आपको स्पेस भी होना चाहिए <clears throat> और <clears throat> मैं <clears throat> आपको काम करने के लिए इजी भी होना चाहिए। तो ये हमारा जो दोनों तरफ टी लगा हुआ है वो प्रेशर गेज के लिए, और ये दोनों प्रेशर गेज के लिए लगा हुआ है। इसमें एक रेड्यूसर डालना बाकी है। और ये लाइन जो सीधा है, ये सीधा हमारा यहाँ से हम बंद करेंगे तो बाईपास से पानी आएगा। दोनों बंद कर देंगे, बाईपास से पानी आएगा। और इसका जो सपोर्ट है, सपोर्ट हम लोग को अच्छा से लगाना होता है। अगर पंप चलेगा तो पाइप में वाइब्रेट आएगा, थोड़ा बहुत आएगा, ज़्यादा नहीं आएगा। सपोर्ट अच्छा रहेगा तो हमारा पाइप हिलेगा नहीं और लीक नहीं होगा। इसलिए इस तरह से सपोर्ट भी हम लोग को अच्छा से लगाना होता है, बाईपास में भी और मेन लाइन में भी, दोनों में। और बाईपास यहाँ पे क्यों लगाना ज़रूरी होता है, मान लीजिए अगर आपका PRV में कुछ प्रॉब्लम हो गया, काम नहीं कर रहा है या ख़राब हो गया ज़्यादा दिन के बाद, तो आप इमरजेंसी के लिए बाईपास से काम कर सकते हैं। इसलिए बाईपास भी लगाना ज़रूरी होता है। और ये PRV होके हमारा ये मीटर में पानी जाएगा और मीटर से हमारा टोटल फ्लाइट में पानी जाएगा, हर एक फ्लाइट के लिए पानी जाएगा। यहाँ से होके ये मीटर से होके ये मीटर में जाएगा और मीटर से होके हर एक फ्लाइट में जितना फ्लाइट है हमारा वो सब फ्लाइट में पानी जाएगा। और ये हमारा जो लाइन है, ये भी हमारा मेन लाइन, ये भी हमारा कोल्ड वाटर सप्लाई है। तो इसका PRV हम लोग दूसरा फ्लोर में लगाए हैं। इसका भी PRV लगा हुआ है, तो इसका ऑलरेडी दूसरा फ्लोर में लगा हुआ है, क्योंकि दोनों PRV हम एक जगह नहीं डाल सकते क्योंकि यहाँ पे स्पेस नहीं था, तो दूसरा को दूसरा जगह और इसका इधर हम PRV अलग अलग डाल दिए स्पेस के वजह से। और यहाँ पे स्पेस भी बहुत कमती है, जो आप लोग को थोड़ा अच्छा से दिखा पाऊँ, पूरा फुल दिखा पाऊँ। और आप ऐसे फ्लांज डाल के टाइट कर सकते हैं, उसमें गास्केट डाल के, अगर फ्लांज टाइप है तो, क्योंकि जैसे 2.5 इंची 3 इंची से ऊपर जाएंगे तो आपको फ्लांज टाइप मिलेगा। गेट वाल जो हमारा होता है वो सब फ्लांज का टाइप रहता है। और फ्लांज टाइप हमारा थ्रेडिंग टाइप से थोड़ा इजी भी है। अगर फ्लांज टाइप रहता है तो आपको 65 का भी फ्लांज टाइप आता है, अगर आप मंगाएंगे, जो मंगाएंगे वो मिलेगा आपको। तो चलिए, फुल डिटेल्स वीडियो हमारा चैनल पे है ऑलरेडी, वो देख सकते हैं। पूरा डिटेल्स में मैं बनाया हुआ हूँ, मेरा चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।